आपको इस पेपर की PDF में मिल आएगी PDF के लिए आप थर्ड सेमेस्टर गुरूप जोईन कर लें और इसको हम सेमेस्टर के गुरूप में भी सेर करतेंगे इस पेपर कोड़ आपका और आप लोग पांस लोगों तक वीडियो शेयर कर दीजिए अगर लोगों पहुंचा दिया करो हिस्ट्री आज का पढ़ाएंगे थर्ड सेमेस्टर का और इस थर्ड सेमेस्टर में हम पढ़ाएंगे भारत का आदम के थिहास ठीक है क्योंकि पेपर से लेकर 850 तक कीस में जो है घटनाओं का मतलब जिक्र हुआ है आदम ही भारत कहते हैं सब्सक्राइब कर आप लोग यहां पर दिया हुआ है आपको इंस्ट्रेक्शन सावी घंडों को अटेप्ट करना है इनी जो खंड आपके तीन है आवासा वह आपको सभी करने है ठीक ह है है यहां पर से दिया हुआ है बए करना ह्फसे करने कोниज्ड में हैं जो नंबर है बर है थीक है तोग स्सक्राइब हैं पहला कोशन हमारा है इसका बेशार्ट में लिखा हुआ है अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के पीच प्रत्थम करनाट कब बार कब हुआ है यह कि ऑन रिषित ब्रेट प्रनाट का वार इस्टार्टर ब्रिटिस एंड फ्रैंसे करें सेंडियर के बीच में यहाँ कष्ण है कोशन नमर सेकेंड इंविस सिटी बिटिस रूलर से स्टैबलेज इस फैक्टरी इनिस इंडिया यह भारत में अंग्रेजों ने भारत में सरप्रतम किस नगर में अपना का रखाना इस्तापित किया था सबसे फ़ले वेक्टरी कहा रहाई थी ठीक है तीनमर कोशन है यह अला क इन्य प्रणेक्ट था लों कब पार्त है इसकी आ है क्योंड और बात और उडर वीडियो फांस रोख यहrementक주ित वाला है थार्ड सेमस्टर भी फिनिस होने वाला है, इसके बाद में आप किस सेमस्टर की वीडियो चाते हैं, किस सब्जिक्ट की चाते हैं, कम्यूटी पर फाल जूर कीजेगा, बहां से आपको इसके बारे में जो भी टीटेलों की मिल जाएगी, जैसे आप 2nd semester English चाहते हैं तो इंग्लिस के लिए comment बता दें और एडिया आप 3rd semester में 4 semester English का चाहते हैं तो इंग्लिस का बताएं जिस सब्सक्राइब चाहते हैं वो सब्जिक्ट बताएं हम उसको प्राइब कोश्च करेंगे और जो सेकंड यह थर्डे वाले पेपर होने वाल कौन था ब्रहम समाज करसंस था पक तो इसमें आपको पांच कोशन देने थे करने थे पांच को करने आपको अब देखते हैं हम खंड वा इनी सेक्शन भी साड़ांसर आप कोशन है यह लगोत्तरी प्रसन है नोड़ अड़नी टू हाउड आप दा फालोइंग कोई से दो प 15 मार्कस दो कोशन करेंगे आप आपके पंदन नम्र करोंगे और कैसे कोशन करना है वह भी आपको मिल जाएगा अधिक है अगह बढ़ते हैं को श्रवशन मंबर सिक्स हमारा है वाट इस ब्लैक होल ट्रेजडी ब्लैक होल ट्रेजडी जो घटना थी वो क्या थी वो आपको बताना है ठीक है इससे कहते है हिंदी में काल कोटरी तराजदी काल कोटरी तराजदी क्या थी डिसकस दा हिस्टोरिकल इंपोर्टेंस आप प्लासी बार 1.757 इनी 657 का जो प्लासी का यह दू था उसका एत्याहसिक महतों क्या है उसके बारे मैं बताईए अगला question है इनके theological movement, इनके आंधरून क्या था, उसके बारे में आपको बताना है तो यह 8 question है 6-8 question थे, section B में इनी खंड़वा में, तो उसमें आपको दो करने दे कोई से दो कांसर देना है सेक्शन सी में आ जाते हैं इसमें आपके लागाँ जटाब कोशन है और दिरुत्री पर्षन है तो प्रोटिकल साइंस जो पेपर जिसका भी है वो उसका वीडियो प्रोड होगा क्यों को अठाया तारिक में इस्तियास का पेपर ह दो तीन देना इन के लिए फ्यो तीसे दिन पेपर इनका हो जाएगा तो दो दिन इनके वीडियो प्रोड होंगे और प्लिटिकल साइंस के भीडियो प्रोड होँगे दोनों सेमेस्टर के आप पर साम ना हो और जो आपका पेपर है निउट्रिशन फूड है ज़ना उसका उने हैं प्रतिक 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 पर संसरा को कितने का पन्द रंकों का है इसलिए एक सिक्ट्र है वह आपका 45 मार्क तो पॉपशनिहां कुशन आदा ही क्योंकि अगर आदा भी कोशन करेंगे तो आपको पांच नमबर मिल लाएंगे और अज चोड़ दिया तो आपको जो साथ के साथ नमबर करनी है या पर उसको प्रूव करना है ठीक और अगर आपको यह नहीं आ रहा तो दूसरा कर सकते हैं आप लोग राजा राम मौन रहा है बादा फर्स्ट पर्सन इंडिया इन आफ इंडियन रेंसांस डिस्क्राइब इट है इन्हें जो राजा राम मौन रहा थे वो पहले भा का पक्च रखा या फिर राजा मौन रहा है भारतिये प्रजागन के अग्रदूत थे इस तरीके से कोशन आपको बन जाएगा तरह आपका कोशन है अगला ग्यारा कोशन है इसमें डेस्क्राइब दा इंटर्नल रिफार्म लाड डलाहुजी इन्हें डलाहुजी के दौरा एंटर्ग सुदार किये गए थे पुन के सुदारों के आपको बैक्ते कर नहीं है डलाहुजी के आंतर्ग सुदारों के रख़ा किजिए इन्हां सुदार तो सब ने किया लूटा सब ने हैं इंडिया को जितने भी गवर्न आए लेकिएब्ये दाली और लेकिन डॉला जी स तो इस तरीके से महाफर्सुनेटर कोशन आपके मिलते रहेंगे और आप लाइक प्लिकुल नहीं करते हैं तो प्रिस लाइक भी कर दीजिए और इस प्रिकार से कोशन जो है अगर आपको यह नहीं आ रहा है तो आप दूसरा कोशन कर सकते हैं वाट इस अगल मैसूर बार 1840 और 1449 इन्हें 1840 से 1849 तक कर जो युद्ध था कम था मैसूर का दूसरी युद्ध तो इसकी बेकर कीजिए क्या था तो दूसरी की आंगल मैसूर युद्ध 1840, 1849 की बेकर कीजिए यह दुक्या था तो इसके बार मैं बताना है अगर आपको कोशन पढ़ने दिक्कत आ रही है तो आप जो मेरे चानल दूसरा है हेमेंदर सिंगल एक्चर ठीक है हेमेंदर सिंगल एक्चर पर आप जाएंगे तो आपको मॉडर्ण स्टी नाम की प्ले सुरूँ चाहां बने हुए ठीक है कुछ भी हो सारी बहां बने हुए बहां देख सकते जाके तो बहुत अच्छे तरीके साथ पेपर हल कर लेंगे तो कोशन नमर हमारा 11 11 मां है लास्ट कोशन है तो एक बार इस चैनल पर जाकर आप प्लेस्ट में जरूर बीट करें और थर आप प्लेस्ट को आप सेर्म कर दी दोस्तों में और मैं भी जो गुरुप हमारा थाट से मश्रका है उसमें से कर दूँगा प्लेस्ट का लिंक भी दे दूँगा और आप वीडियो जो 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 से करिजिए का तो लिका बेहन डिड़ विदेख था वो 1784 में पार्थ हुआ त अगर आपको यह नहीं समझे मारा तो आप दूसरा कोशन हल कर सकते हैं क्योंकि जो 9 10 11 कोशन है इनमें सभी में आपका आप्शनल से कोशन दिया हुआ है वाट इस दा बैग्रांड आप बक्सरबार यह इसका भी वीडियो प्लेस्ट मिल जाएगा मॉडर इस्ट्री की जो म अर्थ कादर इत्यास मॉडर इस्ट्री पोप्लेस्ट ओपन करके आप बहां यह सारे कोशन देख सकते हैं सारे कोशन में समझाएं पहां से आपको इसका आंसर भी मिल जाएगा तो डिसक्राइब इसकी आपको बैख्या करनी है तो वक्सर यूद की प्रश्ट भूमी क्या सरकती ही इसकी बैखह कीजिए तो इस प्रकार कोशन बैंन वीडियो और लौन करने और अब्जेक्ट ओप्टियां और मैंने बता दिया है और आपको रेकिंट में तो में ए ले प्टियो पर आ हुआ है कि पैटर्न आफ एक्जाम वो मिन बना दिया था इसलिए जिससे आप लोगों समझमा जाए कि अब्जेक्टिब जो